अस्वाम लेकुम भुने हुए चनों की टिक्या बनाने के लिए हम एक कप पानी लेंगे एक कप पानी के अंदर हम एक कपी देशी घी का डालेंगे और एक कपी हम चीनी मिक्स करेंगे अब एक कपी हम ने देशी घी का डाल दिया है उसको मिक्स कर लेंगे इसमें उबाल आ रहा है और हम एक कपी इसमें चीनी मिक्स कर दोगे तीन कप हम भुनेवे चनू का पाउडर लेंगे चने हमने एक पीस लिए है तीन कप अब हमें चाहिए अक रोट और पिस्टे को हमने बरीक काट लिया है और बदाम को भी बरीक काट लिया है अब हम इसमें पिस्ता और बदाम अक रोट मिक्स कर देंगे अब हम इसमें बुने हुए चनू का पाउडर जो है वह भी मिक्स कर देंगे चुला बंग कर दें यह बंग चुका है वस मिक्स कर लें अच्छी दे के से अब इसमें इसको प्लेट में निकाल लें और थोड़ी देर से ठंडा होने के लिए रख दें इसको आप चाय के साथ खाएं सर्दियों की मज़िदार सुगात कर देंगे झाल झाल